वाले कक्षा में पहुँचाया जाएगा फिर चंद्रयान को लूनर ट्रांसफर ट्राजेक्टरी में पहुँचा दिया जाएगा यहां से अंतरिक्षयान को चंद्रमा तक पहुँचने में दो दिन लगेंगे अंत्रिक्ष्यान को चंद्रमा की कक्षा में पहुंचाने के लिए उसकी लिकविड अपजी मोटर को फिर से चलाया जाएगा कुछ दिनों में धीरे धीरे यान को चंद्रमा की करीब 100 by 100 km की व्रत्ताकार कक्षा में लाया जाएगा और्बिटर इसी कक्षा में रहेगा जबकि विक्रम इससे अलग हो जाएगा और डी बूस्टिंग के पस्चार्ट चंद्रमा की 132 किलो मीटर की कक्षा में लाया जाएगा जहां अगले चार दिनों तक वो चंद्रमा की परिक्रमा करेगा चौथे दिन और्बिटर का OHRC पेलोड दक्षिन धुरुवियक छेत्र में सुरक्षित लैंडिंग की उप्युक्त जगा को तलाशने का काम शुरू करतेगा Optical High Resolution Camera द्वारा लिए गए चित्रों को पृत्वी पर प्रसारिद करके प्रॉसेस किया जाएगा उसके पश्चार लैंडिंग साइट के मान चित्रों को विक्रम में अप्लोड किया जाएगा और फिर नीचे उतरने की शुरुआत उपीर करके विक्रम पहले चंद्रमा की सतह से 100 मीटर की उंचाई पर उड़ेगा और फिर धीरे धीरे चंद्रमा की सतह की ओर पड़ेगा चंद्रमा की सतह पर विक्रम के उतरने के बाद रोवर प्रज्यान को उतरा जाएगा प्रज्यान अपना संचार संपर्ग स्थापित करके बाहर निकलेगा इसके पस्चाद प्रज्यान एवं विक्रम के पेलोड को कर्यान वहित किया जाएगा और चंद्रमा की धर्ती का चित्रन, खनिच, एवं रासायनिक तत्वों की उप्लब्दता, चंद्रमा की बाहरी वातावरन, एवं हाइट्रॉक्सिल आयन्स, तथा पानी बर्फ के अवशेशों के बारे में विज्ञानिक सूचना एकत्रित की जाएंगी। और बिटर का जीवनकाल लगभग एक साल है और विक्रम और प्रज्ञान का जीवनकाल चंद्रमा का एक लूनर डे है जो की प्रत्वी के लगभग 14 दिनों के बराबर है। भारत अपनी अंतरिक्ष तक्नी की कौशल एवं मानवता के प्रति अपने बचन को एक बार फिर से सिद्ध करेगा।